नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, then let's start. So friends, इस तरह की जो Rechargeable Torchlight होती है उसके अंदर ये जो सर्किट बोर्ड रहती है, किसी वजह से ये सर्किट बोर्ड अगर ख़राब हो जाती है तो हम इस टॉर्च को फेंक देते हैं और दूसरा खरीद लेते हैं। लेकिन गाइस, अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाए तो इसी torch light को हम फिर से यूजेबल बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस torch light की Full Wiring Connection सीखते हैं। सो torch light की Full Wiring Connection हम उसकी चार्जिंग पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले हम इन दोनों पिन को यहाँ से निकाल लेंगे और अब हम लेंगे एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग सॉकेट और इस सॉकेट को हम इसके अंदर फिट कर देंगे कुछ इस तरह से। और अब हम लेंगे एक 1.5 वोल्ट की एलईडी और उसको यहाँ पर इस तरह से फिट कर देंगे। और अब हम एलईडी की नेगेटिव पॉइंट को चार्जिंग सॉकेट की नेगेटिव पॉइंट के साथ कुछ इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे। उसके बाद हम एक 1 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस लेंगे और उसकी एक सिरे को चार्जिंग सॉकेट की पॉजिटिव पॉइंट के साथ कुछ इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे। अब हम रेजिस्टेंस की दूसरी पॉइंट को एलईडी की पॉजिटिव पॉइंट के साथ सोल्डरिंग कर देंगे। सो चार्जिंग वाला सेक्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए एक बार चार्जर को इनपुट करके देखते हैं एलईडी इंडिकेट कर रही है या नहीं। सो, बहुत अच्छी तरीके से इंडिकेट कर रही है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए अब ऑन ऑफ स्विच को एक बार यहाँ पर बैठा देते हैं। स्विच का काम हो गया। अब चलिए इसमें बैटरी को इंसर्ट करते हैं। हम यहाँ पर इस तरह की एक छोटा सा बैटरी को यहाँ पर डालेंगे। आप चाहें तो इससे भी पावरफुल बैटरी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जितना पावरफुल बैटरी आप यूज़ करेंगे उतनी देर तक आपकी टॉर्च बैकअप देंगे। अब हम बैटरी की पॉजिटिव पॉइंट को स्विच की ये जो बीच वाला पॉइंट है यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे। अब हम दो वायर लेंगे और उसे चार्जिंग सॉकेट की आउटपुट की दो पॉइंट के साथ सोल्डरिंग कर देंगे। सो चार्जर की 5 वोल्ट इन दो तारों की मदद से बैटरी तक पहुंचेगी और बैटरी को चार्ज करेगी। और अब हम फ्रंट लाइट की कनेक्शन करेंगे और फ्रंट लाइट की पॉजिटिव वायर को हम स्विच की इस पॉइंट के साथ सोल्डरिंग कर देंगे। और अब हम बैक लाइट को यहाँ पर बैठाएंगे और इसकी कनेक्शन करेंगे। और अब हम बैकलाइट की पॉजिटिव वायर को स्विच की इस पॉइंट के साथ इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे। सो बैकलाइट की पॉजिटिव वायर को हमने कनेक्ट कर दिया है। और आप बैकलाइट की ग्राउंड को, चार्जिंग पॉइंट की ग्राउंड को और फ्रंट लाइट की ग्राउंड को और बैटरी की ग्राउंड को, इन सारे ग्राउंड को एक साथ कनेक्ट करके सोल्डरिंग करके इसे टेप कर देंगे। और अब हम लेंगे एक 4007 डायोड और इस डायोड की नेगेटिव पॉइंट को हम स्विच की बीच वाले पॉइंट के साथ इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे। उसके बाद चार्जिंग सॉकेट से आया हुआ पॉजिटिव पॉइंट को हम डायोड की पॉजिटिव पॉइंट के साथ इस तरह से सोल्डरिंग कर देंगे।
और यहीं पर हमारा सारा कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है। अब चलिए इस टॉर्च को कवर अप करते हैं और देखते हैं ये कैसे काम कर रहा है। तो चलिए सबसे पहले चार्जिंग पॉइंट को चेक करते हैं। तो चार्जिंग सॉकेट बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रही है। और आप चलिए थोड़ा लाइट को टेस्ट करते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। आप फ्रंट लाइट को थोड़ा टेस्ट करते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो। सो गाइस कुछ इस तरह से आप घर पर ही पुराने रिचार्जेबल टॉर्च को फिर से यूजेबल बना सकते हैं। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.